अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहां सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथी साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिसे के आपको ताजा आपडेट मिलते रहें मजजी से बंदिया आजीमतर हैदराबाद को छोड़कर रियासत की 131 बंदियात के इंतकाबाद के सिसले में आज राई दही कामल सुबास 7 बज़े शिरू हुआ और शाम 5 बज़े इसका अक्तताम अमल में आया पूरी रियासत में राई दही मजमुएतर पर पूरामन रही तलंगारा स्टेट एलेक्शन कमिशन ने पूरामन राई दही के लिए जबर्दस इंतजामात किये थे 45,000 पोलिंग स्टाफ और 50,000 से जायत पोलिस वालों को एलेक्शन के काम पर लगया गया था सुबास ही मराकेज राई दही पर राई दहींदों की खतारें देखी गई यासती वज़रा अरकाने संबली और सरकारी अदोदार ने भी अपने अबाई शेर में ओड़ डाले अजला नलगुंडा, महबनगर, अदिलाबाद और दूसरे कुछ मकामात पर पोलिंग के आगाज में कुछ ताकिर हुई गदवाल मिस्पटी के गंडी पेट में कॉंग्रेस और मजलिस के कारकुनों में जड़प हुई जहां पोलिस को लाड़ी चार्च करना पड़ा इस वाके में कॉंग्रेसी कारकुन जखमी हो गया कॉंग्रेस ने मजलिस के खाहिदी पर राइदे हिंदों पर हसांदाज होने की कोशिशों का इलता हम लगाया इसके बाद इन में जड़प हो गई तीन हजार बावन बल्दी वाट्स के लिए बारह हजार आट सो चेहलिस उम्मिदवार मैदान में थे पहली मरतबा मेर्चल मलकाजगी जिले के कॉंपली मिस्पल के तहत दस मराकिज राइदही पर फेस रिकर्गनिशन एप इस्तमाल किया गया ताकि फर्दी ओटरों को ओट डालने से रुका जा सके शेहर के नवाई लाखे जल्पली के बल्दी इंतखाबात में आज राइदही के दोरान धामदियों और बोगस ओटिंग की शिकायात मिली है राइदही पर सियासी जमातों के कारकॉंडों में बहस औ तक्रार के मनाजिर भी देखे गए एक मकाम पर पॉलिस ने मतसादिम गुरुपों को मुंतशिर करने के लिए लाट इजाज भी किया गाजी किडनी सिंटर एंड मल्टी स्पेशालिटी हास्पिटल गुर्दे और बबासीर के इलाज का 40 साला मशूर हास्पिटल जहां हजारों पेशन्स क्योर हो चुके हैं डॉक्टर हुसाइनी इंटरनेशनल नाइशनल एवार्ड विननर और दूसरे डॉक्टर्स और लेडी डॉक्टर्स की जेरे खिदमात गुर्दे के तमाम अमरास का मुकमल ट्रीटमेंट किया जा रहा है गुर्दे फेल हो चुके हों डायलेसिस करवा रहे हों याद रखिए डायलेसिस कोई इलाज नहीं इससे एक फीस्द भी गुर्दे रीकवर नहीं होते हां डायलेसिस टेंपररी रिलीव दे सकता है लेकिन हमारी treatment से गुर्दे फिर से function में आ सकते हैं गुर्दे श्रिंक हो गए हो या cyst हो गुर्दे की पत्री हो कैसी भी गुर्दे की तकलीफ हो या piles या बवासीर चाहे bleeding हो या comb बगएर operation मुकम्मल क्योर ट्रेटमेंट का एक ही center गाजी kidney center DLRL main road opposite Vikas high school चंदराइन गुट्टा हैदरबाद cell 9966930824 या 9391 326261 मजलिस के सदर और हैदराबाद के रुकने पार्लिमेंट बैस्टर असुद नवेसी ने कहा है कि NRC और NPR एक ही सिक्के के दो रुख है अगबाई निमादों से बाचित करते हैं उन्होंने मरकजी वज़े दाखल आमीश शाह के बयान पर शदी तनकीद की इसमें उन्होंने कहा था कि हकुमत CAA खानून को किसी भी सूरत में वापिस नहीं लगी असरद हबसी ने कहा कि आसाम में NRC सुप्रेम कोर्ट की हिदायत पर हुई थी और शुप्रेम कोर्ट को इस मामले का जायजा लेना चाहिए उन्हें कहाए कि आसाम में वनिस लाख अफराद गहर हिंदोस्तानी पाए गए उन में से एक्सरियत हिंदों की थी और इन हिंदों को ही हिंदोस्तानी शहरियत देने के लिए ही सिये का खानूर लाया गया है जेजंसी के दबीरपुरा डिवीजन में आज जिमनी तकाबात के सिले में राय दही हुई जो मजमुई तोर पर पूर रामन रही मजलिस के रियाजोरस्तन अफंदी के मेसी बनने के बाद ये निशिष्ट खाली हुई थी इसलामिक स्कूल के खरीब कांग्रेस और मजलिस के कारकुनों में बहस और तकरार के बाद हलकी सी कशिदगी पैदा हुई पॉलिस के जाय दस्तों को इलाखे में भेज़ दिया गया और हालात पर खाबू पाया गया एक और वाके में मजलिसी कारकुनों ने समाजी कारकुन अलहाँ से सलीम की मुबेना तोर पर जबर्दश पिटाई कर दी बता जाता है के सलीम ने मजलिस और मजलिसी खायदीन के खिलाफ कुछ नाजबा रिमाक्स किये थे जलिया आदिरबाद की ग्याना बल्दियात के तीन सो से जायद वाक्स के लिए अजराय नहीं हुई जो पूरामन रही इन ग्याना बल्दियात में चार बल्दियात निर्बल, मंच्रियाल, कुमाराभीम, आसिफ़बाद में पहली मरतबा बल्दी शिनाओ हुए हैं 309 वाक्स के लिए 1412 मिद्वार मैदान में थे खानापूर में रही देन्दों की तिदाद सुबसे कम यानि 15604 है तनेगना पूलिस के एक सीनियर रोदेदार ने आज रही दही के पुरमर इनेखात पर अपने इत्मिनान का इसार किया उन्हें बताया कि ओटरों में उरुपियों के तक्सीम की शिकायत के सिवा चिनाओ का मरहला किसी नाखुजगवार वाके के बिना पूरा हो गया पुलिस के मताबिक तकरिबन 50,000 पूलिस वालों की खित्मात हासिल की गई थी बायबाजों की इंतिया पसंदी के मुतासरा अजला में खास्त तबज़ो दी गई थी फिर्खे वरना हसास इलाखों का भी आहता किया गया था इंतिखाबी मुहिम के आगास से अब तक तशद्द्द और एलेक्शन कोड़ाफ के खिलाफ परदी के 131 मुकदमा दर्च किये गए हैं लैस्त पर में 51,30,000 रुपे की रखम और 21,27,000 रुपे मालियती शराफ जब्द की गई पुलिस उद्दार ने बताया कि आमनों जब्द की सुरतहाल को बिगाणने की कोशिशों पर 1122 मुकदमा दर्च किये गए शहर के एयस रावनगर इलाके से तीन बच्चे कल से ला पता हैं तीनों कुशाईगुडे के खांगी स्कूल में दस्वी जमात के तालेबिन हैं और आपत में दोस्त भी हैं पुलिस का कहना है कि तीनों अपनी मर्दी से घर से रवाना हो गए ताम पुलिस ने इन तीनों का पता चलाने के लिए खुसूसी टी में तश्किल दी हैं हदरा पर्देश के सीनियर कर्मुनिस लीडर डक्टर एबी विठ्टल का विजवाडा में देहान थो गया वो असी बरस के थे विठ्टल ने सुरिया पेंट में एक अवामे दवाखाना पढ़जा विदिया शालाग खोला था जहां मरितों को सिफ तीन रुपे में दवाएं दी जाती थी रियासती वजवाडा में डक्टर विठ्टल की रिहाजगा पहुंच कर उन्हें खिराज पेश किया और इनके रिष्यदारों को पुर्शा दिया डक्टर विठ्टल सीपीम से तालोग रखते थे और अलेहदा रियासत तेलेगाना के कटर हमी थे चला गंगा बिंदरी माचला यमुना गंगा उचला जला धितरंगा तब शुब नामे जागे तब शुब आशिशमागे गाए तब जया गाता जनगन मंगल भायक जया है बायत भागे विदाता जया है जया है जया है जया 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 है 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 जिल्ले विखानाबाद में नौ तश्किल शुदा परगी मिस्पर्टी के लिए आज रायदई हुई पोलिंग बूस पर रायदई हिंदों में काफी जोशो खरुच देखा गया मकामे रुक्ने संबली महिस्पर्टी ने अपनी बीवी के हमरा जिला परिशद हाई स्कूल के मरकज रायदई पर अपना ओड़ डाला रियासाती वज़ेर टूरिजम स्रीनवाज गौर्ण ने आज भ्यबनगर के पदमालिया स्कूल में अपना ओड़ डाला उनके हमरा उनके अरकाने खांदान भी थे सादक सदनेश्वीर खानों सास कौंसल समामी गौर्ण एक तवील अरसे के बाद मंजर रहाम पर आए वाच मज़ाफाती अलाखे में हखराईदा का इस्तमाल करने पहुंचे थे हमीर पेट के लाखे में हावारा कुतों की कसरत से मखामी लोग काफी परेशान है धरम करन रोट के खरीब कुतों की हमले में अब तक 40 बच्चे जखमी हो गए मखामी अवाम ने बंदी हुकाम से अपील की कि वो अवारा कुतों को पकड़ने के लिए फौरी उसूदी मुहिम का आगास करें झाल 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 जारकन के सिले मगरीबी सिंग भूम में पतल गड़ी तहरीक से वाबिस्ता अफरात दे उनके इतिजाज की मगालिफत करने वाले साथ अफरात का अगवा करके उन्हें हलाका डाला इस्पेक्टर जनरल पॉलिस सुकुत कुमार सिंग ने बताया के साथ अफरात की हलाकत की तिला मिलने पर पॉलिस कल रात बुर्गू लिक्रा मौजे को गई थी इन साथ अफरात को मानने के बाद इनकी नाशाओं को जन्गल में फेक दिया गया था मनने वालों में पंचा समीती का एक रुकुन भी है रात बर की तलाशी के बाद मौजेक्स से चार किलिमेटर दूर जन्गलाती लाखे में इनकी नाशे पाई गई ये गाउंग दारुलुकुमत राशी से 125 किलिमेटर दूर है पतल गड़ी एक खबाईली तबखे का नाम है जो ग्राम पच्चायतों को खुद मुक्तर बनाने का मतालबा करते वे एक अरसे से इहतिजाज कर रहा है उनके इलाखे में कोई खानून वानून नहीं चलता और जंगलात और पानी पर उकुमत के हक को मुस्तरित कर दिया जाता है चीज मिस्टर हमबल सोरेन ने इस वाके पर गहरे दुक का इज़ार किया और कहा कि खानून से कोई बालातर नहीं है मुझीमिन के खिलाफ कारवे की जाएगी और उन्हें बख्षा नहीं जाएगा 36 साला शक्स ने जो शुबा किया जाता है कि मेंगलूर के इंटरनेशनल एरिपोर्ट पर धमा को अश्या रखा था आज खुद को पोलिस के हवाले कर दिया मेंगलूर में डायक्टर जनल पोलिस के दफ्तर में पेशी के बाद पोलिस ने उसे हिरासत में ले लिया और पूछता शुरू कर दी है मुझतबा शक्स की शिनाक्त मनिपाल के रहने वाले अध्यत्याराओ की हैसे से की गई है मेंगलूर एरपोर्ट के सिंसी टीवी फूटेज में भी उसकी तश्वीर खैद हुई थी मेंगलूर से पोलिस के एक टीम भी मेंगलूर पहुंच गई है ताकि मुल्जिम से तफ्तिश की जा सके अध्यत्याराओ इंजिनेरिंग का ग्रैजुएट है और उसने बिजनेस अड्मिस्रेशन भी डिगरी हासिल की थी याद रहे के मेंगलूर रेपोर्ट के डिपार्चर गेट के पास 20 जन्वरी को एक नामालूम बैग दस्तियाब हुआ था जिसमें धमाकू मादा मौझूद था करनाटे के साब एक सिर्फ मिस्टर एच्डी कुमार स्वामी ने मेंगलूर एरपोर्ट पर एक बैग में धमाकू अश्या की दस्तियाबी के वाके को फिशी खरार दिया और शुबा जाहर किया कि बाश्यार पसंद तद्जी में अवाम को खौफ ज़दा करने के मकसद से यह हरकत रचाई हो खर्दात अकबाली नमादों से बाचित करते वे उनने कहा कि पोलिस इस मामले की च्छानवीन के लिए एक महेरे का वक्त मांगा है मेंगलूर के कमिटर पॉलिस बीयस हर्शा ने खबल लजी बताया था कि मुल्जिम की गिरफतारी के लिए पॉलिस की तीन टीमें तश्किल दी गई है मुल्की सबस्बड़ी अदाला सुप्रीम कोर्ट में आज सी ए के खिलाफ दाखिल करदा रिट दर्खासों की समाज शुरू ही अदालत ने सी ए पर रोक लगाने से इंकार कर दिया तहाम मरकस को इस खानून से मतालएक दर्खासों का जवाब दाखिल करने के लिए चार हtesों की महलत दे दी सुप्रिम कोर्ट ने तवालों सिय ए से मतालएक दर्खासों की समाज करने से भी बाद रखने का हमकुम जारी किया अदालत ने कहा कि आसाम और त्रिप्रा में सीये से मुतालग दर्खासों की अलाधा समत की जाएगी चिप जट्टिस यसे बुब्डे ने रिड़ दर्खासों की समात और खानूनी पहलूआँ और हर नुकते पर तफस्लिय गोराखोस के लिए एक पांच रुकनी बेंच तश्किल देने का इशारा भी दिया है हमारे मुल्क भारत में बीजेपी हकूमत के सत्ता समानने के बाद पिछले छे सालों से बिना सरपहर के कई खवानीन पास करवा लेने वाले माहूल में जहां अवाम को हिंदू मुस्लिम में उल्जा दिया गया वहीं भारत की माशी हालत एकदम तबाह हो जाने के दोरान बीजेपी के भारत दोस माने जाने वाले लीडरों ने अभी मतनाजिया C.A.N.R.C. वो N.P.R. बिल्स लाकर सारे मुल्क में इंतशार पहलाते हुए अवाम का जहन अपनी नाकामियों की जानिब से हटा देने की नाकाम कोशिश कर दी है ऐसे में इन मतनाजिया बिल्स के खिलाफ में सारे मुल्क में हितजाजी के शुरू होने के बाद जहां हकुमत की पुलिस ने अपना पेट अपनी नौगरी के चक्कर में आवाम को मार काट कर आजादी की लड़ाई की यादे ताजा करवा दी थी वही कुछ लोगों ने इन बिल्स के खिलाफ में हकुमत के ही सुप्रीम कोट में अपनी अर्जिया दाखिल की जबके हालिया बाबरी मजजित का फैसला सुप्रीम कोट के मौकफ को वाज़ करने के लिए एक पहतरी मिसाल साबित हो गया था लहाजा वही हुआ जिसका डर था बीजेपी हुमत के लीडरों की अलानिया चालवाजियों का साथ देते हुए सुप्रीम कोट ने इन बिल्स के खिलाव सुनवाई को बिना इस्टे दिये हुए उल्टा हुकमत को चार हफ़तों का वक्त दे दिया के इनके तालुक से वो अपना मौकफ मज़ीद वाज़ करे जबके मौकफ बिलकुल साफ था लहाजा ऐसे माहूल में ये सारा तफसरा बीजे पी के साथ गहर मैसूस तरीके से जुड़ी हुई मुलक की बहुत बड़ी मतनाजिया तन्जीम आर एसस जिस पर साबखा में कई बार इमतिनाभी आयद हो गया था इसकी तेखीख के बाद इस तज्जीम की कारकरदगी पर हालिया दिनों में एक किताब लिखने वाले मुसनिफ और शहर हैदराबाद के मशूर समाजी खिदमतगार डॉक्टर अलीम खान ने ये सारा तफसरा पेश किया है मिल्ट इसल्यमिया की खास और एहम तालीम के मताबिक बद किर्दारी से पैदा होने वाली आउलाद ना सरिफ अपने खानदान माशरा बलके सारे समाज के लिए इनतहाई मुसिर नुकसंदे और बेज़ती का बायस होती है हालिया अपनी जहरी ले तक्रीरों से मशूर हो जाने वाले शिया कमिनिटी पर एक बदनुमा दाग माने जाने वाले उत्तर परदेश के शिया वगबोर्ट का चेरमेन वसीम रजवी का दिल्ली के शाहिन बाग में बीजेबी हुकमत के मतनाजिया सी ए एन आर सी वा इन पि खिदमतगार सीद वासी वसें ने आज अपने कुछ सातियों के साथ कमिशनर पूलीस हैदरबाद नजीनी कुमार के पास अपनी एक शिकायत दर्च करवाई के सावेखा में भी इस शैतान सिफत इनसान ने मिल्यत इसलियामिया की एक माह के खिलाब में जबर्दस जहर उग रहा है लहाजा इसके बास माने जाने वाले सीम योगी और प्यम मोदी से इनों ने गुजारिश की है कि इसके बड़ों की की गई गलतियों का बदला दूसरों से लेने से इसे बाज रखें गाजी किडनी सिंटर एंड मल्टी स्पेशालिटी हास्पिटल गुर्दे और बबासीर के इलाज का 40 साला मशूर हास्पिटल जहां हजारों पेशन्स क्यूर हो चुके हैं डॉक्टर हुसाइनी इंटरनेशनल नैशनल एवार्ड विननर और दूसरे डॉक्टर्स और लेडी डॉक्टर्स की जेरे खिदमात गुर्दे के तमाम अमरास का मुकमल ट्रीटमेंट किया जा रहा है गुर्दे फेल हो चुके हों डायलेसिस करवा रहे हों याद रखिए डायलेसिस कोई इलाज नहीं इससे एक फीसद भी गुर्दे रीकवर नहीं होते हाँ डायलेसिस टेंपररी रिलीव दे सकता है लेकिन हमारी ट्रीटमेंट से गुर्दे फिर से पंक्शन में आ सकते हैं गुर्दे श्रिंक हो गए हो या सिस्ट हो गुर्दे की पथरी हो कैसी भी गुर्दे की तकलीफ हो या पाइल्स या बवासीर चाहे बलीडिंग हो या कॉम बगएर ऑपरेशन मुकमल क्यूर्ट्रेटमेंट का एक ही सेंटर गाजी किड्नी सेंटर डील आरल में रोड अपोजिट विकास हाई स्कूल चंदराइन गुट्टा हैदरबाद सेल डबल नाइन डबल सिक्स 930824 या 9391 326261 तेलंगाना के बल्दी इंतिखाबाद में आज पोलिंग का हैतेमाम बड़े ही पूरामन तरीखे से अपने अक्तिताम को पहुँचा CLP के फलोर लीडर मलो भटी विक्रामारका ने आज अपनी हैलिया नंदिनी के साथ मधिरा टाउन के पोलिंग सेंटर में अपने वोट का हक इस्तेमाल किया जो के उनका पैदाईशी टाउन बतलाया गया है शेर हैदरबाद के कमिशनर पूलीस अंजनी कुमार के खियादत में बशीर बाग कमिशनर आफिस में आज सेफ सिटी प्रॉजेट के सिलसले में एक जायजा इजलास तरतीब दिया गया जिसमें कई उमोर पर सभी से तबादले खिया गया इस मोगे पर एडिशनल स्टीपी क्राइम्स शिखागोईल आईजीपी शी टीम स्वाधी लाकडा के साथ सार बहुत सारे महकमे पुलीस के आला आफिसर्स वो प्रॉजेक्ट मेंबर्स ने उसमें शिर्कत की रियास्त तेलंगाना के बल्दी इंदिखाबाद के सिलसले में शेहर हैदरबाद के राजजन नगर मिनसिपल कार्परेशन के बावीस में वाट के बूत नमबर 78 से आज एक शिकायत मौसल हुई है हाल ही में वोटिंग की उमर को पहुँचने वाली एश्वरिया नामी एक लड़की ने ये शिकायत दर्श करवाई के इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशिन का मुल्क में तनाज़या तो चली ही रहा था लेकिन बल्दिया इंदगाबाद में बाइलेट पेपर जो इस्तिमाल में लाएक हैं इस सलसले में आज इस बूत पर उसे ठपा लगा हुआ बाइलेट पेपर दिया गया जिस से साबित हुआ कि लोगों की आज़ादिय राय को आला आलिया चीन लेने की कोशिश जारी वसारी है यानि बूत पर बेटे लोगों ने ठपा लगा हुआ बेपर आवाम के हाथों में थमा दिया और उन्हें ठपा लगाने से एक तरह से बचाई लिया आप सभी समझ सकते हैं कि बल्दिया में जीत किसकी होने वाली है जबके आज ही ये मालुम हो गया है लेहादा इस सिलसले में इस लड़की ने अपने शिकायत उपर वालों तक पहुंचाई जरूर है जहां पर शिकायत के कान भारत के मौझदा माहल में बिलकुल नजर ही नहीं आते हैं जड़ गंगा मिंदर ही माचलय मुला गंगा उचला जला दितरंगा तब शुब नामे जागे तब शुब आशिश मागे दाये तब जय गाता जया है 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 कि एमक्षियार के सुपतरों तलंगाना के आई टी वह माउट के वजिर के टियार ने दो दिनों के अपने बेरुनी दोरे देवस में तलंगाना पेविलियन में रियासत में सरमायाकारी के मौाखों को उजागर करते हुए पिरमल ग्रूप अव कंपनिस को रियासत में स्वैक्चरिंग ब्लॉक्स वेरहोज एक्सपैंशन्स और यूटिलिटी आउगमेंटेशन को बड़ा हवा दिया जाएगा तलंगनल स्ट्रीट एलेक्शन कमिशन की जानिव से आज सारी रियासत के 131 अर्बन लोकल मॉड़ीज और कई कॉर्परेशन के इन्तिखाबात का हैतेमाम किया गया साही बनाबाद कमिशनरेट हुदूद में 12 मिन्सपैलिटी और दो कॉर्परेशन के लिए आज वोट डाल दिये गए जिसके लिए खरीब 726 पूलिंग इस्टेशन के इन्दामात किये गए थे इसके अलावा भी सारे अजलाओं में भी साफ और शफाफ पूलिंग के लिए कई महकमों के इश्टराक से इन्दामात को बहतरीन बनाने की कोशशे भी की गई कई महक médirick ड़ड्यशन कई महक, क्ई पूलिंग विए्यू कई पूलाव एंध mm